सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और शाथ ही बेल आइकन को पिश करके आल पर सेलेक्ट कर ले ताकि आपके राशी से जुड़ी शभी महत पूर्ण जानकारियां आपको शमेशमे पर मिलती रहे नमस्कार दोस्तों जे मातादी श्वागत है आपका हमारे इस चैनल में दोस अनवर्सरी है उन्हें हमारी तरफ से रहे शारी शुपकामनाए भगवान बजरेंग बली की किरपाश आप दिन दूगुनी राज चौगुनी की तरक्की पर रहे हम इस वीडियो में जानेंगे आपकी खुश्यों के साथ साथ ऐसी कौन-कौन सी परिशानिया और कौन-कौ जों से लेकर आपके राशी पर क्या असर होगी हम पूरी विश्तार से जानेंगे तो आप इस वीडियो को मिस बिल्कुल भी ना करें और शुरू से अंत तक जरूर देखिए जिनें वीडियो के अंत में काफी अच्छे विचार दिये गए हैं आप जरूर देखिएगा आज के पंचांग शी आज चार मई 2021 दिन मंगलवार का है और महीना वैशाक कर रहेगा तिथी की बात करें तो क्रिष्ण पक्ष की अस्टमी नामक तिथी बन रही है चो कि यह ठीक दो पहर एक बचकर दस मिनद तक चलेगा और श्क्यों प्रांद क्रिष्ण पक्ष की नव प्रारम हो जाएगा योग की बात करें तो शुक्ल नामक योग बन रही है जो कि यह ठीक रातरी की आठ बचकर 21 मिनट तक चलेगा और इसके उपरांत ब्रह्म नामक योग प्रारम हो जाएगा चलिए बात करते हैं शूरी और चंद्रमा का श्मे सुर्योदय का श्मे चंद्राश्ट का जो समय है और आएगा ठीक दो पहर 12 बचकर 37 मिनट पर शूरी राशी मेस राशी पर रहेगा और चंद्र राशी चंद्रमा मकर राशी इसके उपरांत कुम राशी पर संचार करेगा जो कि यह ठीक रातरी की 8 बचकर 24 मिनट तक चलेगा चलिए बात करते ह शुब शमेट यहां सुब है कि ग्यारा बशकर 57 मिनट से लेकर थीक दो पहर 12 बशकर 49 मिनट तक रहेगा और शुब कल यहनी राहु काल की बात करें तो यह ठीक शाम के तीन बज़कर 36 मिनट चलेकर ठीक शाम के पांच बज़कर 15 मिनट तक चलेगा याद रखीएगा मित्रों रहो काल के शमेक किसी भी महत्पोन कारी को आप बिलकुल भी ना करें वरना आपके कारी में किसी भी परकार की विगनबाधाय आश्शक्ती है आश मैंने शिखा देने का मतलत खुद को उसकी नजरों में गिराना है किसी का दिल दुखाना शमुद्र में फेके गए पत्रों के शमान है वो पत्थर अंदर कितना गहरा जाएगा इसका अंदाजा लगाना मुश्किल होता है कमाई छोटी या बड़ी होशक्ती है पर रोटी की साइच लग में एक जैशा ही होती है बहुत धर्द होता है उश्वग जब हम किशी पर अंधे की तरह विश्वास करें और वो हमें महशुष करा ही दे कि हम वाकई में अंधे थे चलिए बात करते हैं अब आपकी डेली राश्शिफल की आपके मिलन अनुशार शौभाव के कारण आपक यह सभी विश्वास नहीं नहीं है आज किसी भी दोस्त पर विश्वास करने से पहले उसके बारे में अच्छी तरह से जानले आज आप बिल्कुल एस्पश्ट सोच रहे हैं और आप मुश्की लियोजना बनाएंगे और उसे महुत अच्छी तरीके से कार्यानविद भी कर अपने अधुरे काम आज पूरे कर दें और शिंता मुक्त हो जाएं अगर आपके श्वास्त की बात की जाएं तो आपके श्वास्त अपने शेहत के साथ साथ उन सभी लोगों को शेहत की भी जिमेदारी अपने उपर ली हुई है जो आपके उपर निर्भर है हम आपको बत आपके करीबी आपने जिम्यदारी ली हुई है सब का फिटनेश केवल बिल्कुल ठीक रहेगा आपको बहुत सारे लोगों को प्रशिक्षित करने का मौका भी मिल शकता है अब आपके लव लाइप की बात करते हैं आप अभी हाल ही में किसी के साथ रोमेंटिक रिष्टे में बंधे हुए है वैसे आप इस व्यक्ति को पहले से भी जानते हैं लेकिन इसकी कई कम्यों को देखकर आपको अब आश्यर चकिद हो रहा है जो आपके सामने अब आई हुई है हम आपको बताना चाहेंगी वह आपकी उमिदों को समझने और उन पर खरा उतरने की कोशिश मे नाकाम है आपको उसे कुछ समझ देना होगा धीरे धीरे ही शही लेकिन वह आपको जरूर समझना सुरू करेगा चलिए आपकी करियर की बात करते हैं अपने श्वेंग के चीत एवंग धन का नियंत्रन लेना आपके लिए बहुत फाइदेमन है और आप इस लक्ष को प्रा कि अपने कारी शेत्र और करियर के मुद्श निपडने के लिए तैयार हैं हम आपको बताना चाहेंगे आज आप अपने अच्छे काम सुरू करें और एक बहुत ही कम शमय के भीतर आप अपने वीत में धन के शाकारात्मक परिनाम को महशूस करेंगे दोस्तों अगर इन बा